तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम class7 का चैप्टर नंबर 17 जिसका नाम है हेलन केलर पार्ट को पढ़ेंगे, इसका explanation करेंगे, नए नए शब्दार्थों को भी जानेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक है, आप वहां पर जाइए, अच्छे अच्छे फैक्ट्स को जानिए। तो चलिए समय को बिना गंवाते हुए कहानी को शुरू करते हैं। हेलन केलर, इनका नाम तो आपने अवश्य सुना होगा, नहीं सुना है तो आज के पार्ट में देख लीजिए और समझ लीजिए। ये बचपन से तो दृष्टिबाधित नहीं थी, लेकिन जन्म के कुछ महीनों बाद किसी बीमारी के कारण इनकी नज़र और कान मतलब सुनने की क्षमता भी खराब हो गई थी, आंखों से दिखना बंद हो गया था। उन्हीं के जीवन की एक छोटी सी घटना है, तो चलिए पढ़ते हैं। उन्होंने कुछ अपने जीवन के बारे में कुछ बताया है, तो चलिए उसको पढ़ते और समझते हैं। कुछ दिनों पहले ही मेरी एक प्रिय मित्र जंगल की सैर करके अर्थात जंगल में घूमकर वापस लौटी, तो मैंने उनसे पूछा, आपने वहाँ क्या क्या देखा? उनका जवाब था, कुछ खास तो नहीं, मुझे बहुत अचरज नहीं हुआ। अचरज माने आश्चर्य या हैरानी नहीं हुई, क्योंकि मैं अब इस तरह के उत्तरों की आदी हो चुकी थी। लेकिन कह रही कि उनका उत्तर जानकर मुझे किसी प्रकार की कोई हैरानी नहीं हुई, क्योंकि लोग अधिकतर ऐसा ही जवाब देते हैं। मेरा विश्वास है कि जिन लोगों की आंखें होती हैं वे बहुत कम देखते हैं। उन्होंने कहा कि इतने बड़े जंगल में जाने के बाद भी अगर उन्होंने कुछ नहीं देखा तो ये हैरानी की बात है, लेकिन मुझे हैरानी नहीं हुई क्योंकि अधिकतर लोग ऐसा ही उत्तर देते हैं। और उन्होंने कहा कि मुझे विश्वास है कि जिन लोगों की आंखें होती हैं वो बहुत ही कम देखते हैं। आगे लेखिका कहती हैं कि क्या ये संभव है कि भला कोई जंगल में घंटा भर घूमे और फिर कोई विशेष चीज ना देखे? आप बताइए आपका क्या ख्याल है, हमें कमेंट में लिखकर बताइए इस बारे में आपका क्या ख्याल है। मुझे जिसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, सैकड़ों रोचक चीजें मिलती हैं जिन्हें मैं छूकर पहचान लेती हूँ। मैं भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड़ की खुरदरी छाल को भी स्पर्श से पहचान लेती हूँ। बसंत के दौरान मैं टहनियों में नई कलियां खोजती हूँ। मुझे फूलों की पंखुड़ियाँ, पंखुड़ियों की मखमली सतह जो किनारे होते हैं या जो किना-, हाँ, किनारे होते हैं, छूने और उनको घुमावदार बनावट महसूस करने में अपार आनंद, बहुत बहुत ज़्यादा आनंद मिलता है। इस दौरान मुझे प्रकृति के जादू का कुछ एहसास होता है, एहसास माने अनुभव। कभी जब मैं खुशनसीब होती हूँ तो टहनी पर हाथ रखते ही किसी चिड़िया के मधुर स्वर, स्वर माने आवाज, कानों में गूंजने लगते हैं। वो कह रही हैं कि मैं जिसे कुछ नहीं दिखता, मैं चीजों को स्पर्श करके महसूस कर लेती हूँ, और जिनकी आंखें होती हैं वो आंखें होते हुए भी ये कहते हैं कि मैंने कुछ खास नहीं देखा। और तो और वे कहती हैं कि जब मैं बहुत खुशनसीब होती हूँ तो मैं किसी टहनी पे हाथ रखूँ और तो मुझे चिड़िया के मधुर स्वर सुनने को भी मिल जाते हैं। अपनी उंगलियों के बीच झरने के पानी को बहते हुए महसूस कर मैं आनंदित तथा अत्यधिक प्रसन्न हो उठती हूँ। मुझे चीड़ की फैली पत्तियां, घास का मैदान किसी भी महंगे कालीन से अधिक प्रिय हैं। बदलते हुए मौसम का समा मेरे जीवन में एक नया रंग और खुशियां भर देता है। तो बताइए आपको बसंत का मौसम कैसा लगता है? अगर अच्छा लगता है तो कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। वे कहती हैं कभी-कभी मेरा दिल इन सब चीज़ों को देखने के लिए मचल उठता है। अगर मुझे चीज़ों को सिर्फ छूने भर से इतनी खुशी मिलती है तो उनकी सुंदरता तो देखकर मेरा मन मुग्ध मुग्ध माने मोहित ही हो जाएगा। परंतु जिन लोगों की आंखें हैं वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। इस दुनिया में अलग अलग सुंदर रंग उनकी संवेदना को नहीं छूते हैं। मनुष्य अपनी क्षमताओं को भी की भी कदर नहीं करता। वह हमेशा उस चीज की कदर या आस लगाए रहता है जो उसके पास नहीं होती। देखिए, हर व्यक्ति संसार में यही चाहता है कि मेरे पास ये चीज़ हो, वो चीज़ हो, लेकिन उसके पास जो धन है, जो चीज़ है, जो क्षमताएं हैं, वो उनकी कदर नहीं करता। वो हमेशा दूसरे चीज़ों की आस लगाए रहता है। ये कितने दुख की बात है कि दृष्टि अर्थात नज़र के आशीर्वाद को लोग एक साधारण सी चीज़ समझते हैं, जबकि इस नियामत से जिंदगी में खुशियों के इंद्रधनुषी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है। यह कहती हैं कि जिसको नज़र ईश्वर ने प्रदान की है वो उसकी कदर नहीं करता, और जिसके पास नहीं है वो ये चाहता है कि हमें दुनिया में देखने के लिए कुछ थोड़ा सा ही एक मिनट की ही ईश्वर नज़र दे दे। एक जून 1968 को हेलन इस दुनिया से चली गई। उन्होंने अपने कार्यों से इस संसार में नाम कमाया। उन्होंने अपंगों, जो व्यक्ति चल फिर नहीं सकते हैं, को सहारा दिया, जिससे उनके अंदर आशा और विश्वास जगी रही। सारा संसार आज भी उन्हें याद करता है। हेलन से एक बार पूछा गया कि नेत्रहीन होने से भी बुरा क्या हो सकता है, तब उन्होंने कहा था कि लक्ष्यहीन होना दृष्टिहीन होने दृष्टिहीन होने से कहीं बुरा है। मतलब कि जिस व्यक्ति का जीवन में लक्ष्य नहीं है वो व्यक्ति जीवन में दृष्टिहीन होने से भी बुरा है। यदि आपका लक्ष्य का पता नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य अवश्य होना चाहिए और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ते रहना चाहिए। एक छोटा सा पार्ट था जिसका आज एक्सप्लेनेशन हम लोगों ने किया है। आपको कैसा लगा हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। फिर मिलते हैं किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।